प्रेसिक सिच्छा विभाग की बिगत दिनों संपन्वे उनस्तर हजार सहायक अध्यापक भरती में आरक्षण की प्रक्रिया को लागू करने में कुछ बिसंगतियों को आधार बनाकर कुछ अभ्यर्थी लगातार इस बात की सिकायत कर रहे थे कि जिनको उस चैन सूची में होना चाहिए था उनका नाम उस सूची में नहीं है उनके इस मांग पर विचार करते हुए उस प्रक्रिया का अध्यन करने के बाद ये देखा गया कि कुछ आरचित बर्ग के अभ्यर्थी प्रवावित हैं जिनका नाम उस चैन सूची में होना च प्रक्रिया में आरचित बर्क के प्रभावित अभ्यर्थिएं की भरति की जाएगी। उसकी पूरी प्रक्रिया आज हम जारी कर रहे हैं। आज 24 दिसंबर से ही वो प्रक्रिया शुरू हो जाएगी और 6 जन्वरी को काउंसिलिंग के उपरां तो प्रक्रिया पूरी होगी और जो अब भरती छूट गए थे उनकी भरती प्रक्रिया पूरी करके उनको नियुक्ति पत्र दिया जाएगा। एक और विसे हैं और विसे यह है कि जब माने सरवोच नियायले ने सिक्षा मित्रों का 27 सिक्षक के रूप में समायोजन 2016 में निरस्त किया था तो उस समय उत्तर प्रदेश सरकार को या निर्देश दिया था कि 137,000 पदों पर 27 सिक्षकों की भरती की जाएगा। उस निर्देश के क्रम में दो बार सिक्षक भरती हुई है। एक बार 68,500 की भरती प्रक्रिया और एक बार 69,000 साहिक अध्यापक भरती प्रक्रिया। सुधार के बाद जो पद भरती किये जाएंगे 137,000 पदों के सापेक्ष लगभग 17,000 पद रिक्त रह जाएंगे। इसलिए मानिय सर्वोच नियाले के निर्देशों के क्रम में उन लगभग 17,000 पदों पर हम नई भरती भी करने जा रहे हैं।